सर्दियाँ आ गई हैं, स्किन थोड़ी हमारी ड्राई हो जाती है, कभी थोड़ी फटी फटी हो जाती है और उसके ऊपर अगर हम डायरेक्टली मेकअप कर लेते हैं, अपना बेस बना लेते हैं, तो वो भी फिर बहुत ही फटा फटा लगता है और ऐसा लगता है कि कुछ पता नहीं क्या थोप रखा है मुंह पे। तो आज इस वीडियो में मैं करके दिखाने वाली हूँ विंटर के लिए ग्लोइंग स्किन का मेकअप। और जो ग्लिटर आई मेकअप मैंने दिखाया वो वीडियो के नीचे बाद में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक आपको मिल जाएगा इस वीडियो के अपलोड होने के एक दिन के बाद। और अभी फ़िलहाल जो आपको मेरी स्किन पर ग्लोइंग सा बेस मेकअप दिख रहा है वो मैं आपको इस वीडियो में करके दिखाने वाली हूँ। आप इसको और इंटेंस बना सकते हैं और ज़्यादा ग्लोइंग बना सकते हैं, बाद में लास्ट में मैं बता दूँगी वो कैसे। एंड अभी फ़िलहाल शुरू करते हैं वीडियो को। Hi everyone, I am Vartika Anand. आप देख रहे हैं मुझे Vartika Anand चैनल पर और प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ऐसी और वीडियोस देखते रहने के लिए। साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो। सबसे पहले मेक श्योर कि आपने अपना चेहरा एक अच्छे से फेस वॉश से धो लिया है। उसके बाद आप अपना टोनर लगाएं। मैं यहाँ पर Roots N Herbs का Kesar Toner लगा रही हूँ, या फिर आप रोज़ वाटर लगा सकते हैं। वो मेक श्योर करेगा कि आपकी स्किन जो है वो टोन्ड है अच्छे से, और आपको मॉइस्चराइज़ करना जो है चेहरे को वो बहुत ही ज़रूरी है। मैंने यहाँ पर Jiva Ayurveda का olive cream ली है जो कि बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल है और एक अच्छी थिक क्रीम है, बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइजिंग है, नेचुरल प्रोडक्ट है, ऑलिव ऑयल पर बेस्ड है। तो अच्छे से मैं इसको अपने चेहरे पर मसाज करके लगा रही हूँ। इससे मेरी स्किन जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छे से स्मूथ और सपल हो जाएगी। अब मैंने लिया है ब्लू हेवन का प्राइमर। ब्लू हेवन का जो प्राइमर है वो बहुत ही ज़्यादा मॉइस्चराइजिंग है, पोर्स को भी ढक देगा आपके, साथ के साथ आपकी स्किन को मॉइस्चराइजेशन देगा। आपका मेकअप जो है वो बहुत ही ज़्यादा स्मूथली आपकी स्किन पर चलेगा। और अच्छे से आप अपने प्राइमर को लगा लें, स्पेशली जहाँ जहाँ पर आपको आपके चेहरे पर लगता है कि ज़्यादा ड्राइनेस आती है वहाँ पर अच्छे से लगा लें। तीन से पाँच मिनट के लिए आप प्लीज़ छोड़ दीजिए मॉइस्चराइज़र और प्राइमर को अपने चेहरे में सेट होने दीजिए एक बार, अदरवाइज़ मेकअप करने में आपको दिक्कत आएगी। इनका सेट होना बहुत ज़रूरी है। अभी मैंने लिया है फैशन कलर का इल्यूमिनेटर गोल्डन शेड में। ये लिक्विड हाइलाइटर है, आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं। dry skin है तो मैं हाईली रिकमेंड करूँगी फैशन कलर वाला ही। ऑयली स्किन है तो आप स्विस ब्यूटी या फिर किस ब्यूटी का इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छे से आप इसको अपनी स्किन पर ब्लेंड कर लें। आप इसे ब्यूटी ब्लेंडर से भी ब्लेंड कर सकते हैं, अपने हाथों से भी। ये बेसिकली एक क्रीम टाइप का फॉर्म होता है जिसके अंदर आपके बहुत ही ज़्यादा फाइन पार्टिकल शिमर के होते हैं। आप आ, कोई ब्रांडेड वाला जैसे कि Y B P Shreya Jain goddess illuminator ले सकते हैं या फिर एन वाई एक्स का लिक्विड हाइलाइटर ले सकते हैं। और इसको ब्लेंड करने के बाद आप अपना फाउंडेशन ले लीजिए। फाउंडेशन के लिए मैं रिकमेंड करूँगी सर्दियों में आप मूस फाउंडेशन लगा सकते हैं। एक ऑप्शन होगा लैक्मे का मूस फाउंडेशन।
और मैं यहाँ पर लगा रही हूँ स्विस ब्यूटी का mousse foundation shade number zero four, या फिर आप गार्नियर की बीबी क्रीम लगा सकते हैं लाइट कवरेज के लिए, या कोई भी बीबी क्रीम आप लगा सकते हैं। बहुत ज़्यादा कवरेज नहीं देगी बट बहुत लाइट वेट होगी। या फिर आप कुशन फाउंडेशन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अपने पूरे चेहरे पर अच्छे से डॉट डॉट करके फाउंडेशन को आप लगा लीजिए। नेक पर और जितना भी एक्सपोज्ड एरिया है उस पर लगाना ना भूलें। मैं ज़्यादा रूखी त्वचा है तो बिल्कुल भी इस टाइम पर ब्रश रिकमेंड नहीं करूँगी। आप ब्यूटी ब्लेंडर लीजिए, उसको वेट कीजिए पानी में, निचोड़ लीजिए, फूल जाएगा ब्यूटी ब्लेंडर। उसके बाद ऐसे बाउंसिंग मोशन में आप अपने चेहरे पर चलाइए, आपका जो फाउंडेशन है वो स्किन में बहुत ही अच्छे से ब्लेंड हो जाएगा। और जितना भी एक्सेस प्रोडक्ट है, अगर थोड़ा ज़्यादा लग जाता है आपके चेहरे पर, वो एक्सेस प्रोडक्ट सारा आपके ब्यूटी ब्लेंडर में आ जाएगा और आपके चेहरे पर एक नेचुरल स्किन जैसी फिनिश जो है आपके फाउंडेशन से आपको वो मिल पाएगी। एक अच्छा ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ करना बहुत ज़रूरी है अगर आपको एक अच्छा सा मेकअप का फिनिश चाहिए है। बट अगर आपके पास नहीं है, ब्यूटी ब्लेंडर भी नहीं है, फाउंडेशन ब्रश भी नहीं है, तो आप अपनी फिंगर्स से भी फाउंडेशन को ब्लेंड कर सकते हो। उससे क्या होगा, आपकी फिंगर्स की हीट की वजह से आपका फाउंडेशन अच्छे से ब्लेंड होने में आपको मदद मिलेगी। और इसके बाद मैं यहाँ पर कंसीलर का इस्तेमाल कर रही हूँ, जो मैंने अपनी स्किन से दो तीन शेड्स लाइट कलर का लिया है। इसको मैं अंडर आइज़ में इन्वर्टेड ट्रायंगल में, ब्रिज ऑफ नोज़ पे, फॉरहेड के बीच में और साथ के साथ अपने माउथ के ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ माउथ के अराउंड लगा रही हूँ। ये वो एरियाज़ हैं जिन पर लाइट फॉल करती है। ये मैट हाईलाइटिंग करने के लिए मैंने कंसीलर लिया है। डार्क सर्कल्स भी छुप जाएंगे, पिगमेंटेशन भी थोड़ी छुप जाएगी और साथ के साथ ये जो एरियाज़ हैं चेहरे के, ये हाईलाइटेड लगेंगे अच्छे से। आप चाहें तो कंसीलर स्टेप को स्किप भी कर सकते हैं, वो इतना इम्पॉर्टेंट नहीं है। आप खाली फाउंडेशन लगा करके भी आगे अपना पाउडर लगा करके फाउंडेशन सेट कर सकते हैं and you good to go. अगर आपने लगाया ही है कंसीलर तो आप मेक श्योर कीजिए जिस जहाँ जहाँ एरियाज़ पे मैंने लगा करके दिखाया है वहीं वहीं पर आप कंसीलर को ब्लेंड भी कीजिए और आईलिड्स के ऊपर भी लगा लीजिए ताकि आईलिड्स जो हैं आपके आई शेडो के लिए प्रिपेयर हो जाएं। और ऐसा ना करें कि पूरे कंसीलर को इधर उधर कहीं और फैला दें, इससे आपका चेहरा थोड़ा सा ग्लोइंग सा लगेगा। एंड अब आपको बहुत ज़्यादा हाई कवरेज वाला और बहुत थिक थिक कॉम्पैक्ट ना लें, बहुत लाइट सा कॉम्पैक्ट अगर आपके पास लूज़ पाउडर नहीं है तो आप ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट लूज़ पाउडर है तो वो ले लीजिए अपने ब्रश पर, या फिर लूज़ पाउडर के साथ जो पफ आता है उस पर आप बिल्कुल कम से कम लूज़ पाउडर की क्वांटिटी लेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा नहीं लेना, बिल्कुल कम, और झाड़ दें उसको। और उसके बाद अपने चेहरे पर हल्का हल्का सा लाइट लेयर लगाएं, बहुत ही लाइट लेयर लगानी है ताकि जो आपका फाउंडेशन और कंसीलर है वो सेट हो जाए और बस आपका स्किन जो है वो ड्राई ना हो। अब ब्लशर लिया है मैंने पिंक कलर का। ग्लोइंग स्किन की बात हो रही है, ग्लोइंग मेकअप की बात हो रही है, तो हल्का सा पिंक ब्लशर अगर आप लगा लेते हैं अपने चीक्स पर, जो आपकी एक ब्लश लाइन होती है कॉन्टोर लाइन के जस्ट अबव, और वहाँ पर अगर आप लगा लेते हैं थोड़ा सा ब्लश, तो उससे क्या होगा, आपका चेहरा जो है वो बहुत खिला खिला लगेगा। winters में वैसे भी थोड़े से गाल जो है पिंकी पिंकी हो जाते हैं, थोड़ा सा आप कर लीजिए अगर आपके नहीं होते हैं तो, और फिर आपका चेहरा एकदम से रोज़ पेटल्स जैसा ग्लो करता हुआ लगेगा। ब्लश को अच्छे से ब्लेंड कर लें, बहुत एक्सट्रीम ज़्यादा भी ना लगाएं, बहुत कम भी ना लगाएं। सर्दियों में थोड़ा सा लगाया हुआ अच्छा लगता है, नेचुरल सा लुक देता है वो। सॉफ्ट से ब्रश से आप अच्छे से अपना ब्लश जो है वो लगा लें। मेक श्योर कीजिए कि दोनों तरफ जो है वो इक्वल आ रहा हो। और उसके बाद हाइलाइटर आप अपना ले सकते हैं। मैं हिलारी रोडा का हाइलाइटर लिया है और पहले मेकअप रेवोल्यूशन का ब्लश था। और यहाँ पर चीक बोन्स पर मैं हाइलाइटर लगा रही हूँ। बहुत इंटेंस लुक आता है एक दो बार लगाने पे ही, बट आप उसको फिंगर से ब्लेंड कर लेंगे तो थोड़ा नेचुरल लुक आएगा। बट अगर आप चाहें, आपको बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड लुक चाहिए, काफ़ी ग्लोइंग लुक चाहिए, तो आप हाइलाइटर की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। आप और थोड़ा ले करके अपने चीक बोन्स पे लगा सकते हैं, जहाँ पर आपको थोड़ा हल्की सी हड्डी फील होएगी ब्लश लाइन के ऊपर, वहाँ पर आपको हाइलाइटर लगाना है और बाद में हल्का सा फिंगर से ब्लेंड कर सकते हैं। फ़ैन ब्रश की मदद से मैं हाइलाइटर लगा रही हूँ। आप अपने नॉर्मल हाइलाइटर ब्रश की मदद से लगा सकते हैं, अपनी फिंगर से भी लगा सकते हैं। ब्रिज ऑफ नोज़ पे लगाते हैं तो बहुत अच्छे से नोज़ जो है ग्लो करती है, स्लेंडर और पतली भी लगती है। कॉन्टोरिंग हम अवॉइड कर रहे हैं because contouring से कहीं ना कहीं हल्का सा ग्लो जो है वो कम हो जाता है और ज़्यादा चेहरा स्कल्प्टेड वगैरह उन चीज़ों पर लुक ज़्यादा आता है। तो कॉन्टोरिंग अभी के लिए आज रहने देते हैं। कॉन्टोरिंग के साथ भी ग्लोइंग मेकअप कर सकते हैं, बट ज़रूरत नहीं है। कोई भी नेचुरल टाइप का मेकअप फिक्सिंग स्प्रे आप लगा लें सर्दियों में मेकअप क्योंकि लंबे समय तक टिक जाता है, तो बहुत हार्श केमिकल्स वाले की आपको ज़रूरत नहीं है। ग्रीन टी वाला, कोकोनट वाटर वाला, कोई भी नेचुरल सा सिंपल सा मेकअप फिक्सर आप लगा सकते हैं। मेकअप फिक्सर ज़रूर लगाइए because ये क्या करेगा, आपने जितनी भी लेयर्स मेकअप की लगाई हैं उनको ये आपस में ब्लेंड कर देगा और नेचुरल स्किन लाइक फिनिश आएगा। ड्राई और पैची स्किन आपकी नहीं लगेगी और साथ के साथ आपका हाइलाइटर इंटेंस लुक देगा। मेकअप फिक्सर आपका अपने आप ड्राई हो जाएगा, अगर नहीं होता तो ब्यूटी ब्लेंडर से हल्का सा डैब कर सकते हैं। लिपस्टिक के लिए कोई भी आप शेड लगा सकते हैं, जैसे पिंक हो गया, ऑरेंज हो गया, पीच हो गया, कोई डार्क कलर लगा सकते हैं। और ऊपर आप लिप ग्लॉस भी लगा सकते हैं क्योंकि winters में आपके लिप्स जो हैं चैप्ड हो जाते हैं, ताकि आपके लिप्स थोड़े ग्लोइंग से लगें। मैंने यहाँ पर मिस क्लेयर की soft matte lip cream shade number twenty use किया है, which is a beautiful nice pink colour. अच्छे से अपनी लिपस्टिक आप लगाइए, लिप्स को कवर कीजिए।
लिक्विड मैट, बहुत ड्राई लिक्विड मैट लिपस्टिक्स आप अवॉइड कर सकते हैं विंटर्स में। सिंपल बुलेट लिपस्टिक्स लगा सकते हैं या फिर कोई लिप क्रीम वाला जो मैट वाला फॉर्मूला होता है वो लगा सकते हैं। मैट लिपस्टिक्स भी लगा सकते हैं, बट उसके पहले आप अगर लिप्स को स्क्रब कर लेंगे या फिर आप लिप बाम लगा लेंगे तो थोड़ा आपको ईजी रहेगा। Soft matte lip cream soft होती हैं और ईजी होती हैं लगानी। अब मेरा जो base makeup है वो कंप्लीट हो गया है। अपने आईब्रोज़ आप कर सकते हैं, मैंने पहले से ही कर लिए थे। एंड आप देख सकते हैं मेरा चेहरा जो है ग्लो कर रहा है, बिल्कुल भी आपको पैची स्किन नहीं लगेगी, बिल्कुल भी ड्राइनेस नहीं लगेगी। और मैंने साथ में ग्लिटर आई मेकअप जो है वो भी किया, जिससे मेरा चेहरा और ज़्यादा ग्लो कर रहा है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको ग्लिटर आई मेकअप का लिंक भी मिल जाएगा। I see you in my next video.